आकाशवाणी भोपाल के समाचार प्रभाग से प्रस्तुत है Jhabhua zile ki Chitthi. आलेख हरीश यादव, वाचन स्वर रत्नेश सोनी। सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा झाबुआ जिले के दिव्यांगजनों को उनकी पात्रता अनुसार सहायक उपकरणों का वितरण करने की कार्यवाही की जा रही है। दिव्यांगजनों हेतु परीक्षण शिविरों का आयोजन विकासखंड स्तर पर किया जा रहा है। ये शिविर तेरह मार्च को मेघनगर और पंद्रह मार्च को थांदला में आयोजित होंगे। जिले में दिव्यांगजनों के स्वास्थ्य परीक्षण कर उपकरण हेतु पात्रता संबंधी कार्यवाही मेडिकल बोर्ड तथा प्रशासनिक अधिकारी जिला विकलांग पुनर्वास केंद्र के द्वारा की जा रही है। पिछले दिनों झाबुआ में सामूहिक दो दिवसीय हलमा कार्यक्रम में राज्यपाल मंगूभाई पटेल और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी शामिल हुए। राज्यपाल ने झाबुआ शहर के समीप गोपालपुरा में गेती यात्रा का शुभारंभ किया। इस दौरान झाबुआ, अलीराजपुर, गुजरात के दाहोद, महिसागर और राजस्थान के बांसवाड़ा जिले से लगभग चालीस हजार ग्रामीण गेती, तगारी व फावड़ा लेकर शामिल हुए। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि हलमा की सोच समाज को एकजुट करती है, जिससे राष्ट्रीय एकता की भावना जागृत होने से देश आगे बढ़ता है। कार्यक्रम के दौरान प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हलमा की परंपरा दुनिया को ग्लोबल वार्मिंग से बचा सकती है। सरकार और समाज एक साथ खड़े हो जाएं तो हम दुनिया को बचाने का संदेश दे देंगे। पश्चिमी मध्य प्रदेश के आदिवासी अंचल झाबुआ में देश विदेश में प्रसिद्ध लोक संस्कृति का पर्व भगोरिया धूमधाम से मनाया गया। होली के सात दिन पहले से मनाए जाने वाले इस पर्व में आदिवासी अंचल झाबुआ में उत्सव की खुमारी में डूबा रहता है। इस बार भगोरिया में राजनीतिक दलों ने भी अपना रंग बिखेरा। उल्लेखनीय है कि होली के पहले भगोरिया के सात दिन ग्रामीण खुलकर अपनी जिंदगी जीते हैं। देश के किसी भी कोने में ग्रामीण आदिवासी मजदूरी करने गया हो, लेकिन भगोरिया के वक्त वह अपने घर लौट आता है। इस दौरान रोजाना लगने वाले मेले में वे अपने परिवार के साथ सम्मिलित होते हैं। झाबुआ जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में होलिका दहन परंपरागत हर्षोल्लास के साथ किया गया। होलिका दहन के दूसरे दिन शाम को आदिवासी समाज में मनाया जाने वाला गल और चुल पर्व झाबुआ जिले के ग्रामीण अंचल में बड़े धूमधाम से मनाया गया। शाम को कई स्थानों पर गल और चुल देव स्थलों पर मन्नतधारियों ने अपनी मन्नतें उतारी। गौरतलब है कि आदिवासी पर्व भगोरिया के बाद होने वाली इस अनूठी पूजा को देखने और इसमें सम्मिलित होने के लिए दूर दूर से लोग झाबुआ आते हैं। विश्व श्रवण दिवस के अवसर पर जिला अस्पताल झाबुआ में निःशुल्क श्रवण जांच शिविर का आयोजन किया गया। झाबुआ जिला न्यायालय परिसर में स्थित एडीआर सेंटर भवन में मध्यस्थ अधिवक्ता, अन्य अधिवक्ता एवं न्यायाधीशों के लिए एक दिवसीय मध्यस्थता प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन प्रधान जिला न्यायाधीश जिला विधिक सेवा प्राधिकरण मोहम्मद सैयदुल अबरार के मार्गदर्शन एवं रिसोर्स पर्सन के रूप में मोहम्मद शमीम इंदौर की उपस्थिति में संपन्न हुआ। प्रधान जिला न्यायाधीश मोहम्मद सैयदुल अबरार ने कहा कि विवाद एवं परिवारवाद जैसे मामले न्यायालय में आने के पहले मध्यस्थता के जरिए आसानी से निपटाए जा सकते हैं। उन्होंने बताया कि न्यायालयों में लंबित प्रकरणों की संख्या ज़्यादा बढ़ गई है। इससे कई विवादों से संबंधित प्रकरणों का समझौता या मध्यस्थता के ज़रिए किया जा सकता है। रिसोर्स पर्सन मोहम्मद शमीम ने कहा कि न्यायालयों में बढ़ते प्रकरणों की संख्या को देखते हुए मीडिएशन के माध्यम से प्रकरणों के निराकरण हेतु यह तंत्र तैयार किया गया है। प्रशिक्षित मीडिएटरों के द्वारा पक्षकारों के मध्य विवादों को समझकर उनका विश्लेषण कर आपसी समझाइश से प्रकरणों को निराकरण किए जाने का प्रयास किया जाता है। इसलिए मीडिएटर को समुचित प्रशिक्षण दिया जाना आवश्यक है। प्रशिक्षण के माध्यम से मीडिएटर को दो पक्षकारों के मध्य किस प्रकार मध्यस्थता कराया जाना है, यह सिखाया जाता है ताकि वह प्रकरण को अच्छी तरह समझकर सरलता से निराकरण करा सकें। निश्चित रूप से इस प्रशिक्षण कार्यक्रम का लाभ अधिक से अधिक प्राप्त होगा और प्रशिक्षण लाभदायी सिद्ध होगा। ज़िले में शासकीय योजनाओं के क्रियान्वयन में लापरवाही करने वाले कर्मचारियों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष 2023 के क्रियान्वयन एवं मिलेट कैलेंडर के अनुसार Jhabhua zile में अन्य विभागों के सहयोग से जिला स्तर, विकास खंड स्तर और ग्राम पंचायत एवं ग्राम सभा स्तर पर मिलेट आधारित गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। इसके अंतर्गत जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन भी होगा। इसी के साथ zile ki Chitthi समाप्त हुई।